नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel physical education with Anil में। मैं आपका अपना अनिल चौधरी लेके आया हूँ नई वीडियो। दोस्तों आज हम हमेशा की तरह आपके लिए 20 क्वेश्चंस की एमसीक्यू वीडियो लेके आ गए हैं और आप सबको अपना स्कोर बताना है हमेशा की तरह। और लास्ट के तीन क्वेश्चंस होमवर्क हैं जो कि काफ़ी हार्ड हैं। आज थोड़ा फिक्सचर को लेके, टूर्नामेंट को लेके हमने क्वेश्चंस बनाए हैं, तो देखते हैं किसको आते हैं वो। बाईस को लेकर भी उसमें क्वेश्चन है। इसके अलावा अगर आप haryanapti की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि स्पेशली haryanapti इसलिए बोला गया है क्योंकि फिक्स हो चुकी है डेट, आपकी फिक्स हो चुकी है, तेईस अगस्त को आपका पेपर है। और अब कोई भी गलतफहमी में ना रहें क्योंकि एच एस एस सी की साइट पे स्पेशली ये नोटिफिकेशन आ चुका है कि अब पेपर होके रहेगा। तो जो भी लोग धरना पे इस टाइम तक बैठे हुए थे या अपनी पढ़ाई छोड़े हुए थे, हालांकि दो तीन दिन में हमारे ग्रुप में काफ़ी लोग ज्वाइन हुए हैं, पर मैं चाहूँगा और लोग भी जो तैयारी कर रहे हैं वो हमारे साथ ज़रूर जुड़ें और अपनी तैयारी को एक नई सफलता दें, ठीक है। क्योंकि आज से हम लोग सुबह शाम डेली एमसीक्यू ले रहे हैं। अभी तक तो क्या था कि हम डेली डेली शाम में ले रहे थे, लेकिन आज से सुबह शाम हो जाएगा क्योंकि दिन बहुत कम है और रिवीजन भी करवाना है पीछे का जो हो चुका है। तो आप लोगों के लिए बेस्ट है क्योंकि यही बीस पच्चीस दिन है, इन इन बीस दिन में जो पढ़ लिया उसका सिलेक्शन पक्का है और जो नहीं पढ़ा उसका सिलेक्शन ना होना भी पक्का है। और अगर आप DSSSB KVS के लिए कर रहे हैं तो उसके लिए भी आपका ग्रुप बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हैं आप, उसके लिए डिफरेंट ग्रुप है। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, Young Man Christian Association Y M C A College of Physical Education Madras किस वर्ष में स्थापित किया गया था? Young Men's Christian Association Y M C A of Physical Education Madras was established in. तो काफ़ी ईजी क्वेश्चन है ये तो, ये तो haryanapti जैसे एग्जाम्स में बनता है ऐसा क्वेश्चन, हालांकि इंपॉर्टेंट है। तो नाइनटीन ट्वेंटी में, ठीक है दोस्तों, तो नाइनटीन ट्वेंटी में आपका क्या हुआ था, Y M C A College of Physical Education Madras में स्थापना हुई थी इसकी, ठीक है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। ये हिस्ट्री ऑफ Physical Education कराया था ग्रुप में, तो उसी से एक दो क्वेश्चन लिए हैं, हालांकि ये इजी क्वेश्चन है। Second question, Government College of Physical Education Hyderabad का गठन किस वर्ष किया गया? Government College of Physical Education Hyderabad formed in which year? तो दोस्तों किस वर्ष हुआ था, सही बताया आपने नाइनटीन थर्टी वन में, एकदम सही बताया। और फोटो में आप लोग देख सकते हैं किस तरीके से वहाँ पे आपका स्टेडियम है और बच्चे किस तरीके से उनको पीटी ट्रेनिंग दी जाती है। चलिए नीचे चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन, स्वास्थ्य संबंधी शारीरिक शिक्षा फिटनेस का कौन सा घटक नहीं है? Which is not a component of health related physical fitness. तो ये भी हमने एमसीक्यू ग्रुप में करवाया था, पेड ग्रुप में। अभी haryanapti ग्रुप में ये होना बाकी है क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे तो इतने क्वेश्चंस बन सकते हैं और ईजी टू हाई लेवल सारे के सारे। तो आप बताइए इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? सही बताया आपने, बैलेंस इसका आंसर होगा, ठीक है।
क्योंकि आपको पता होगा, थोड़ी सी मैं ट्रिक बता देता हूँ यहाँ पे संतुलन। देखिए दो तरीके के आपके फिटनेस, आपके फिजिकल फिटनेस कंपोनेंट्स होते हैं। एक होते हैं हेल्थ रिलेटेड, मतलब कि स्वास्थ्य संबंधित, और एक होते हैं स्किल रिलेटेड। ठीक है दोस्तों, तो जो आपके स्किल वाले हैं, मैं यहाँ पे बता देता हूँ, जो स्किल वाले हैं ये वाले, तो इनके ट्रिक क्या है। देखो A B C P Q को यहाँ पे हमने हटा दिया, क्यू आर एस। ठीक है, तो ये आपका सारे कंपोनेंट्स आ गए हैं इसमें। ठीक है, जैसे कि अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे आपका ए जो है, ए आपका एजिलिटी के लिए, बी बैलेंस के लिए, सी आपका कोऑर्डिनेशन के लिए, और आर आपका यहाँ पे किसके लिए होता है, रिएक्शन टाइम के लिए, और एस आपका स्पीड के लिए, और पी किसके लिए दोस्तों, पावर के लिए। ठीक है, तो ये आप ट्रिक, अब जो बच गए हैं वो सारे बड़े के बड़े हैं, वो ज़्यादातर आप देखेंगे अगर देखो मस्कुलर स्ट्रेंथ, मस्कुलर फिटनेस, ये सारे के सारे बड़े वर्ड हैं। इसके अलावा बॉडी कंपोजिशन, इसमें दो दो चीज़ें आ रही हैं, देखें आप बहुत सारों में। ठीक है, तो समझ गए होंगे आप, होप आई होप। तो बैलेंस यहाँ पे एकदम सही है। इसके अलावा नीचे चलते हैं अब दोस्तों, तो धनुरासन को डैश विकृति को ठीक करने के लिए किया जाना चाहिए। Dhanurasana should be performed to cure dash formality, deformity sorry. तो धनुरासन आप फोटो में देख सकते हैं किस तरह के ये आसन है, और इसमें क्लियरली आप देख सकते हैं कि इसमें क्या चीज़ ठीक होगी। तो क्या चीज़ ठीक होगी दोस्तों, काइफोसिस, सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है यहाँ पे, काइफोसिस। ठीक है, सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है यहाँ पे, काइफोसिस, क्योंकि आप देख सकते हैं काइफोसिस में होता क्या है, चेस्ट में एक डिप्रेशन आ जाता है, चेस्ट में एक मतलब कि खालीपन आ जाता है। तो वही उसको ठीक करने के लिए हम लोग ये आसन करते हैं, जिसमें हम लोग पूरे हाथों को पीछे ले जाते हैं और स्ट्रेच करते हैं अपनी पूरी चेस्ट को, ताकि वो थोड़ी सी बाहर निकल के आए और ये डिफॉर्मिटी ठीक हो जाए। चलिए नीचे चलते हैं, फिफ्थ क्वेश्चन, एशियाई खेलों के अब तक कितने संस्करण आयोजित किए जा चुके हैं? How many editions of Asian Games have been organised so far? तो जो हमारा 2018 में आपका एडिशन हुआ है वो कौन सा एडिशन है दोस्तों, कौन सा एडिशन है? सही बताया एकदम, एटीन्थ एडिशन है। यहाँ पे ट्रिक बन गई आपकी ये कि 2018 का एशियन गेम्स ही 18वां एशियन गेम्स था। ठीक है, तो अभी तक कितने एशियन गेम्स हो चुके हैं? तो अट्ठारह, अट्ठारह, अट्ठारह एशियन गेम्स हो चुके हैं। तो अब जो आने वाला जो आपका एशियन गेम्स होगा तो वो कौन सा होगा दोस्तों? 19वां एशियन गेम्स होगा, एकदम ठीक बताया आपने। और 18वां हुआ कहाँ पे था? तो जकार्ता और पलेम्बोंग, इंडोनेशिया की दो सिटी, यहाँ पे हुआ था आपका। ठीक है, चलते हैं नीचे। सिक्स्थ क्वेश्चन, महिला हेप्टाथलॉन प्रतियोगिता में एशियाड स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय कौन है? Who is the first Indian to win an Asiad gold in the women's heptathlon event? तो सही बताया आपने एक दो दोस्तों, स्वप्ना बर्मन। और इनके बारे में थोड़ा सा बता देते हैं, आप लोग फोटो में देख सकते होंगे इनकी आइडेंटिफिकेशन कि भाई ये कैसी दिखती हैं। इसके अलावा इनकी आपको पता होगा इनके पैरों में छः उंगलियां हैं, ठीक है, नॉर्मली पांच होती हैं, तो इनके पैरों में छः उंगलियां हैं। तो इन्होंने 2018 का जब भी कंपटीशन खेलने जा रही थी तब इन्होंने स्पेशली बोला भी था कि मेरे को I wish क्या पता मेरे कोई शूज़ मतलब स्पेशली बनते। तो इन्होंने जब गोल्ड मेडल जीता, हालांकि बहुत ही बड़ी बात है देखो, तो गोल्ड मेडल जीतने के बाद एडिडास कंपनी ने इनको स्पॉन्सर करे वो शूज़ स्पेशली इनके लिए बना के। और फिलहाल में इनका गांव अराउंड शायद असम में है, तो वहाँ पे थोड़ा टिम्बर वुड को लेके, मतलब कि टिम्बर जो लकड़ी होती है वो इन्होंने मंगाई थी घर बनाने के लिए अपने, तो उसको लेके थोड़ा सा केस हो गया था। हालांकि उससे अब इनको क्लीन चिट मिल चुकी है, ठीक है, क्योंकि इन्होंने उसकी बिल विल सब दिखा दी है कि वो खरीदी हुई है, चोरी की नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो स्वप्ना बर्मन काफ़ी इंपॉर्टेंट नेम आज की स्पोर्ट्स में। सेवन्थ क्वेश्चन, वर्ग तीन के लीवर में प्रयास कम हो जाता है जब लोड फलक्रम से आगे बढ़ जाता है। In class three levers the effort decreases as the load moves farther from the fulcrum. तो क्या ये बात सही है गलत है, ये पूछ रहा है दोस्तों ये। तो सही बताया दोस्तों आपने एकदम, डिक्रीज नहीं होता है। देखो मैं आपको इसको कैसे समझाऊं, आप फोटो में देख सकते हो एक, इस फोटो में मैंने जैसे एग्जांपल दे रखा है स्पोर्ट्स का ही, जो आपका मतलब ना तैराकी होती है नॉर्मल नाव वाली, ठीक है, बोटिंग, तो उसमें मतलब कि आप थर्ड क्लास लीवर का यूज़ करते हैं। तो अगर ये जो इसको शायद हिंदी में चापू कहते हैं, ऐसे कुछ थोड़ा याद नहीं आ रहा है, तो इसको अगर मैं लंबा कर दूँ, अभी जैसे ये आपको दिख रहा होगा इसने एकदम फिट ले रखा है और काफ़ी स्पीड से जा रहा है ये, अगर मैं इसको काफ़ी लंबा कर दूँ दोनों तरफ से तो इसको बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाने पड़ेंगे, ठीक है दोस्तों। ऐसी हॉकी अगर एक स्टिक, हॉकी स्टिक एक लिमिट तक लंबी अच्छी है, लेकिन उससे भी बहुत लंबी कर दो तो ख़राब है। ऐसी अगर आप बैट लें, बैट में भी क्लास थ्री लीवर यूज़ होता है, तो वो भी ऐसे ही है। अगर आप तो नॉर्मल स्टैंडर्ड लेंगे तो वो अच्छा रहेगा, लेकिन हद लंबा ले लेंगे तो उसमें आपको ज़्यादा पावर लगानी पड़ेगी, कम नहीं, ठीक है दोस्तों। एट्थ क्वेश्चन, एक क्वाड्रिसेप तनाव डैश के कारण हो सकता है। इंग्लिश में a quadricep strain can be caused by. तो दोस्तों किसके कारण हो सकता है? सही बताया आपने कि डी ऑप्शन यहाँ पे एकदम करेक्ट रहेगा। दौड़ते समय अचानक रुक गया अगर कोई भी खिलाड़ी तो नॉर्मली उसको क्वाड्रिसेप स्ट्रेन हो जाता है। तो काफ़ी लोग इसमें कहते हैं कि बिना किसी वार्म अप के सिटअप करना, ठीक है, सिटअप मतलब कि आप कह सकते हैं यहाँ पे सिटअप शायद गलत लिख दिया गया है, हाँ नहीं सिटअप एकदम सही लिखा है।
तो सिटअप से देखो कोई लेना देना नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है आपका सडनली स्टॉपिंग वाइल रनिंग। तो क्योंकि भाई नॉर्मली हम सारी एक्टिविटीज़ हम डेली लाइफ में करते हैं, लेकिन भागते भागते अगर आप नॉर्मली आपको आदत पड़ जाती है अचानक रुकने वाली, तो ये आपकी जो क्वाड्रिसेप मसल्स है इसके ऊपर बहुत ज़्यादा आपका जोर डालती है, स्ट्रेस डालती है और अल्टीमेटली वो अपने आप को इंजर्ड कर लेती है। तो ध्यान दीजिएगा, अगर आप अच्छे एथलीट हैं तो बिल्कुल इसको थोड़ा अवॉइड करें। नाइन्थ क्वेश्चन, नाइनटीन सिक्सटीज़ में वह भारत के चौथे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्मश्री से सम्मानित होने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी बनी। In 1960 she became the first Indian women sports women, sorry sports women, सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है यहाँ पे यही, to be awarded Padma Shri, the high the fourth highest civilian award, civilian honour in India. तो दोस्तों ये तो आपको पता ही होगा, एकदम सही बताया आपने, आरती साहा, आरती साहा एकदम सही बताया। 1959 में इन्होंने इंग्लिश चैनल, जो अपना इंग्लिश चैनल है, इंग्लैंड और फ्रांस को अलग करता है ये इंग्लिश चैनल, उन दोनों के बीच में है, तो उसको इन्होंने एक तरीके से पार करा था उस टाइम पे, काफ़ी मतलब कि 1960, ये थोड़ा यही मान लीजिए 1959-60 में ही, ठीक है। अब इंग्लिश चैनल की अगर बात चल रही है तो थोड़ा जीएस को भी डिस्कस कर लेते हैं, I wish. तो मतलब कि जो गर्ट्रूड एडरले 1926 पहली महिला थी जिन्होंने इंग्लिश चैनल को क्रॉस करा था, ठीक है दोस्तों, फोटो में आपको दिख ही रही होंगी काफ़ी देर से। इसके अलावा जो अभी फ़िलहाल करंट में है तो सारा थॉमस, तो सारा थॉमस क्यों फेमस है? चार बार नॉन स्टेप नॉन स्टॉप इन्होंने इंग्लिश चैनल को पार करा है और ये ब्रेस्ट कैंसर से पीड़ित पेशेंट थी, अब हालांकि ठीक है, लेकिन काफ़ी मुश्किल होती है ऐसी मतलब कि बीमारियों से कोई निकल जाए। तो सारा थॉमस इस टाइम पे काफ़ी फेमस है, तो इनके लिए एग्जाम में पे, पेपर में क्वेश्चन बिल्कुल आ सकता है, तो बिल्कुल तैयारी रखें। टेंथ क्वेश्चन काफ़ी इजी क्वेश्चन, देवेंद्र झाझरिया किससे जुड़े हैं? Devendra Jhajharia is associated with, तो देवेंद्र झाझरिया आप जानते ही होंगे दोस्तों, राजस्थान से बिलोंग करते हैं। तो सही बताया आपने एकदम, जेवलिन थ्रो से ये रिलेट करते हैं। सेकंड पैरालंपिक आपके मेडलिस्ट हैं या अभी तक के सेकंड मतलब कि उस टाइम पे। इलेवेंथ दोस्तों, एलिमेंट्री कनाल के सबसे बड़े भाग नाम बत, का नाम बताइए। Name the largest part of alimentary canal. तो लार्जेस्ट पार्ट कौन सा है दोस्तों? एलिमेंट्री कैनाल में सारी चीज़ें आ जाती हैं, आपके टंग से लेके आपका फूड पाइप से लेके large intestine, small intestine, liver, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है दोस्तों। तो स्मॉल इंटेस्टाइन आपका सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे इस क्वेश्चन को लेके, क्योंकि ये लार्जेस्ट पार्ट है, ठीक है।
चलते हैं नीचे, ट्वेल्थ क्वेश्चन, डब्ल्यूबीसी और आरबीसी का अनुपात है, the ratio of WBC and RBC is. तो कितना रेशियो होता है दोस्तों? रेशियो मतलब कि भाई हम अगर ऐसे सोचें कि एक अगर डब्ल्यूबीसी है बॉडी में तो तीन आरबीसी हैं, इस हिसाब से मतलब इनमें से ऑप्शन में कौन सा करेक्ट है? तो सही बताया आपने एकदम बी ऑप्शन कि एक डब्ल्यूबीसी है तो उसके सामने 600 आरबीसी है, ठीक है। तो आप सोच सकते हैं कि डब्ल्यूबीसी कितने कम होते हैं हमारी बॉडी में। थर्टीन क्वेश्चन, तेरहवा क्वेश्चन, हीमोग्लोबिन डैश है, हीमोग्लोबिन इज, तो सही बताया आपने एकदम बी ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे, श्वसन वर्णक मतलब कि रेस्पिरेटरी पिगमेंट। तो पिगमेंट वैसे तो कलर देता है, लेकिन यहाँ पे एक रोल और है हीमोग्लोबिन का, आपको पता होगा कि ये ऑक्सीजन को होल्ड करता है, जैसा कि लिखा है फोटो में इंग्लिश में, ऑक्सीजन को होल्ड करता है अपने साथ जब आप सांस लेते हो, और उसको टिश्यू तक लेके जाता है ताकि वहाँ पे इंटरनल रेस्पिरेशन वर्क कर सके, ठीक है, जिससे कि हमारे सेल्स एक तरीके से हमें एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो रेस्पिरेटरी पिगमेंट है एक, याद रखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी थोड़ा सा कंसेप्चुअल भी था तो स्पेशली याद रखें इसको। चलते हैं नीचे, चौथा क्वेश्चन, ज्योतिर्मय सिकदर ने किस कार्यक्रम में बैंकॉक एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीता था? In which event did Jyotirmoy Jyotirmoy Sikdar won gold medal at Bangkok Asian Games? तो दोस्तों कौन सा करेक्ट है? एकदम एफ को, एफ ऑप्शन करेक्ट है, बी एंड ई, मतलब कि 1500 मीटर में भी इन्होंने जीता था और 800 मीटर में भी जीता था। और मैं आपको कई बार बता चुका हूँ इनके बारे में कि 1998 एशियन गेम्स में इन्होंने जीता था। इसके अलावा अभी फ़िलहाल में ये करंट में चल रही हैं क्योंकि इन्होंने सीपीएम पार्टी, जो कि वेस्ट बंगाल की पार्टी है, उसे छोड़कर इन्होंने किसे ज्वाइन करा है दोस्तों? बीजेपी को ज्वाइन कर लिया है, ठीक है। तो काफ़ी करंट में है ये। तो चलते हैं नीचे अब फिफ्टीन क्वेश्चन, फीबा वर्ष में गठित डैश वर्ष में गठित किया गया था। FIBA was formed in the year. तो दोस्तों फीबा का तो आपको सबको पता ही होगा कि 1932 में फीबा मतलब कि आपकी बास्केटबॉल फेडरेशन, ठीक है, इंटरनेशनल। चलते हैं नीचे, सिक्सटीन क्वेश्चन, रियो ओलंपिक 2016 में भारत ने किस खेल में कांस्य पदक जीता था? In which sport did India win bronze medal at Rio Olympics 2016? तो किस में जीता था दोस्तों? सही बताया, कुश्ती में जीता था, रेसलिंग में जीता था। और किन्होंने जीता था? तो आप देख सकते हैं साक्षी मलिक जी ने जीता था हमारा ब्रॉन्ज मेडल, और सिल्वर हमारा पीवी सिंधु जी ने जीता था। और साक्षी मलिक की बात चल रही तो इनका वेट कैटेगरी क्या थी ओलंपिक में? तो 58 केजी इनकी वेट कैटेगरी थी, ठीक है दोस्तों। और इस टाइम पे आपको पता ही होगा, अभी हाल ही में न्यूज़ आई है कि आपकी <clears throat> deputy directors in the sports and youth में, यूथ अफेयर्स डिपार्टमेंट सॉरी, तो उनमें डिप्टी डायरेक्टर्स की इनको पोजीशन मिली है, एक बबीता फोगाट, ठीक है।
सॉरी बबीता फोगाट जी को मिली है और साथ में आपका कविता देवी, मतलब कि आपकी कबड्डी से रिलेटेड जो करती हैं, ठीक है दोस्तों, बबीता फोगाट को मिला है। ये थोड़ा सा यहाँ पे कन्फ्यूजन हो गया था, याद रखें बबीता फोगाट, ठीक है। बात हम साक्षी मलिक की कर रहे थे, लेकिन ये जो ये जो अपॉइंटमेंट हुई है अभी होएगी तीस दिन के अंदर अंदर, तो ये बबीता फोगाट और कौन, कविता देवी, ठीक है दोस्तों। चलते हैं नीचे सेवनटीन्थ, इसको थोड़ा बहुत अच्छे तरीके से समझाएंगे हम आपको। तो Wimbledon grand slam tennis tournament कब शुरू हुआ? When did the Wimbledon grand slam tournament tennis tournament start? तो इसका आंसर बता देते हैं पहले, फिर आज सारे टूर्नामेंट्स को थोड़ा सा शॉर्ट में समझ लेते हैं, ठीक है दोस्तों। तो कब स्टार्ट हुआ था दोस्तों, सही बताया आपने 1877 में। और इसी के अलावा ये क्या है, तो सबसे पुराना, मतलब कि सबसे ओल्डेस्ट, ठीक है, सबसे पुराना टेनिस टूर्नामेंट है, ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट है, सॉरी टेनिस टूर्नामेंट नहीं, ग्रैंड स्लैम टेनिस, टेनिस टूर्नामेंट है। इसके अलावा, इनके अलावा फोटो में आप देख सकते हैं, सबसे पहले आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, जो कि पहली फर्स्ट आपका लेफ्ट राइट लेफ्ट साइड में पहले नंबर पे है ऑस्ट्रेलियन ओपन। ये कब होता है दोस्तों, ये मिड जनवरी में होता है, जो कि इस बार नहीं हो पाया, ठीक है, कोरोना को लेके नहीं हो पाया उस टाइम पे। इसके बाद आपका कौन सा होता है, फ्रेंच ओपन, जिसका दूसरा नाम है आपका रोलैंड गैरोस, ठीक है, जैसा कि उसमें दिख रहा है आपको। तो ये कब होता है, तो ये मई लास्ट और जुलाई जून स्टार्टिंग में होता है आपका। और इसके बाद एक चीज़ और बताएंगे जिससे क्वेश्चन बनता है। इसके बाद आपका विंबलडन होता है जून और जुलाई के बीच में आपका, ओल्डेस्ट है जो कि मैंने बताया सबसे पुराना टूर्नामेंट है ग्रैंड स्लैम। इसके बाद आपका यूएस ओपन होता है जो कि आपका अगस्त से सितंबर के बीच में होता है। अब मैं इनसे आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से इनके क्वेश्चन बता देता हूँ कैसे आते हैं, क्योंकि बहुत ईजी हैं और आने ही आने होते हैं। तो शॉर्ट में बता देता हूँ, देख लीजिएगा। ऑस्ट्रेलियन ओपन, फ्रेंच ओपन, याद रखें इनकी फुल फॉर्म, विंबलडन और इसके बाद यूएस ओपन, ठीक है। अब मैंने क्या बताया आपको, दो तीन चीज़ें बताई हैं, सारी क्लियर कर देता हूँ। एक तो मैंने आपको अभी बताया कि भाई विंबलडन स्टार्ट कब हुआ था, तो दोस्तों कब स्टार्ट हुआ था, 1877 में, 1877 में। और आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन कब हुआ था दोस्तों, 1905 में। आपका फ्रेंच ओपन कब स्टार्ट हुआ था, तो 1891 में। आपको भी याद करने पड़ेंगे, देखो जितना पढ़ोगे उतना याद होगा, तो इस चीज़ को ना वो करें कि भाई इतनी सारी चीज़ें कैसे करें। हरियाणा वालों के लिए स्पेशली ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ईजी क्वेश्चन है कि भाई ये टूर्नामेंट कब स्टार्ट हुआ, ये कौन से कोर्ट पे खेला जाता है, ऐसे क्वेश्चन तो अक्सर आ जाते हैं, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन का भी डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले हम कर लेते हैं फ्रेंच ओपन का। तो फ्रेंच ओपन दोस्तों किस पे खेला जाता है, तो मिट्टी पे खेला जाता है, क्ले पे, ठीक है, याद रखें क्ले पे, क्ले कोर्ट पे। इसके अलावा आपका विंबलडन किस पे होता है, तो ग्रास पे, मतलब कि घास वाले कोर्ट पे। इसके अलावा यूएस ओपन और ऑस्ट्रेलियन ओपन जो एक सबसे पहले होता है साल में और एक सबसे लास्ट में होता है, तो ये दोनों के दोनों हार्ड पे खेले जाते हैं, ठीक है, हार्ड कोर्ट पे।
ठीक है दोस्तों, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी है, इसकी स्क्रीनशॉट ले लेना आप और इसको कॉपी में काफ़ी बार लिखें क्योंकि इनसे क्वेश्चन बनना ही बनना है। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा बात चल ही रही है तो थोड़ी रैंकिंग की बात कर लेते हैं। तो आपका जो रॉजर फेडरर है इस टाइम पे, रॉजर फेडरर, उनके पास फेडरर, तो उनके पास सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम टाइटल्स हैं, तो 20 हैं उनके पास। ठीक है, इसके बाद आपका राफेल नडाल आ जाते हैं, राफेल नडाल, इसके पास 19 हैं, काफ़ी बहुत ही बड़े खिलाड़ी हैं खैर ये तो, इनकी तो कोई कंपैरिजन ही नहीं है। इसके बाद नोवाक जोकोविच, ठीक है, इनके पास 17 हैं। तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लेना, एकदम करंट रैंकिंग है। ये आ सकता है कि भाई अभी तक इस साल सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट, मतलब कि ग्रैंड स्लैम टाइटल्स किस एथलीट के पास हैं, तो रॉजर फेडरर के पास हैं। ठीक है, चलते हैं आज के होमवर्क पे। तो कॉमनवेल्थ गेम फेडरेशन के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? Who is the current president of Commonwealth Games Federation? तो ऑप्शंस आपके सामने। आई विश ये क्वेश्चन तो ईजी था, अब आ जाते हैं थोड़े टफ क्वेश्चन पे। नाइनटीन क्वेश्चन, नॉकआउट टूर्नामेंट यह एक ऐसा टूर्नामेंट है जिसमें किसी भी मैच में विजेता अगले पाए पर जाता है और हराने वाला समाप्त हो जाता है। इसमें 22 प्रतिभागी हैं। फिर टूर्नामेंट में खेलने वाले मैचों की कुल संख्या बताइए। ठीक है, अगर 22 टीम नॉकआउट में पार्टिसिपेट करती हैं तो ये पूछ रहा है, थोड़ी भाषा, भाषा थोड़ी सी घुमा रखी है, थोड़ी स्टोरी टाइप दे दिया है कि भाई ऐसे ऐसे एक टूर्नामेंट होता है, इसमें 22 टीम है, तो बताओ क्या होगा। इंग्लिश में in a knockout tournament that is a tournament in which the winner in an any match moves to the next found round and the loser gets eliminated. There are 22 participants, then the total number of matches to be played in the tournament is. तो वही चीज़ है, तो बताइएगा। अब आ जाते हैं उससे भी हार्ड क्वेश्चन पे। हार्ड तो कुछ नहीं है, थोड़ा सा टाइम टेकिंग क्वेश्चन है, देखो हार्ड नहीं है, जिन्होंने अच्छे से कंसेप्ट समझे हैं। नॉकआउट के आधार पर 21 टीमों के निर्धारण में ऊपरी आधे निचले आधे में टीमों की संख्या क्या है और 22 कितने 22 दिए हैं उसकी संख्या भी बताइए। तो इंग्लिश में क्या है, in a fixture of 21 teams on knockout basis what is the number of teams in upper half lower half also tell the number of byes. तो वैसे तो मैं जानता हूँ कि भाई मैं ऐसे क्वेश्चन देता हूँ तो बहुत कम लोग आंसर देते हैं, तो हमें उस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता कि मैं ईजी क्वेश्चन दे दूँ और कमेंट बॉक्स भर जाए, उसका कोई फ़ायदा नहीं है भाई। ये भी तो होना चाहिए, सबको एहसास भी तो दिलाएं कि टफ चीज़ें भी हैं Physical Education में, एकदम वो नहीं है कि आप नॉर्मली भाई सचिन तेंदुलकर ने कौन सा वर्ल्ड कप जीता, ये सब चीज़ें स्टैटिक है, आने वाले टाइम में इन चीज़ों का कोई रोल नहीं रह जाएगा, आने वाले टाइम में ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे। ठीक है दोस्तों, तो I wish video आपको अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Have a nice day, bye bye.